अजबिल्लाय विश्यत्वान रोजीम, बिसमिल्लाय रॉम्हालोरहीम, असलाम आलेकुम उम्मीद्या मेरियत्स होंगे, मैं Harvard CSS Online Academy की गलब से CSS Preparation Series के साथ आख याजमित में हाजिर हूँ आज हम जिस मजमून की जड़ब जार यह जिस मजमून के ओपर हम बात करेंगे, ओ मजमून है Town and Urban Management Basically, इनसान शुरू ही से गाउं में, जान शुरू है मुटलिफ टाउं में, मुटलिफ अद्बंस में, मुटलिफ सेंट्रों में इसके मनेजमेंट के हवाले से, किस तरीके से उसको मनेज करें, यह सब्जिक्ट उस हवाले से, अर्बनेजिशन के हवाले से ही, तो इसमें Town Planning and Urban Management यह अप्शनल पेपर है और इसके टुटल मार्स है 100 मार्स है, यह यह 100 मार्स का यह पेपर है अप्शनल तो majority of the students जो है, वो interested भी है, चुंकि एक new किसम का subject है, और इसके को शोती के सब्जिक्ट हो जो के short possible time में हमको थावर काल सके, तो इस subject में हम basically 100 मार्स का है, Town Planning and Urban Management के अवाले से हम बात करेंगे, इसमें first जो है, हम definition के ओपर बात करेंगे, को define करेंगे, स्कॉप की बात करेंगे, पिर Town की management जो है, यह Town की जो planning हम ताते है, और multi disciplinary है, एक disciplines का तालुक नहीं है, economic wise भी, economy से भी है, society wise से society से भी है, sociological approach से भी आप करोगे, anthropologically भी आप उस चीज़ को judge करोगे, psychological भी लोगों के psychological position उपर भी हम बात करेंगे, politically के से administration पासे है, तो public administrator wise भी, तो यह तमाम चीज़ों wise हम एक टाउन को, या एक urban center को manage करते हैं, या कर सकते हैं, तो जिस तरह एक टलोनी बनती हैं, जिस तरह के से हम एक टाउन को build करते हैं, तो इन तमाम चीज़ों को देखकर हम build करते हैं, या कर सकते हैं, हम सब यह नहीं लोगों के लिए, source of revenue generation possibility की है कि नहीं, अगर कोई revenue generation के possibility नहीं है, तो जननत भी हुआ लोग नहीं रह सकता, देखते हैं, जितनी भी हुपसुरत अलाके हैं हमारी शिमाल में, हमारी हुपसुरत अलाके हैं, मरी में हैं, स्केला स्वात में हैं, स्केला अबदाते अबटाबा फेशात में हैं, गलीयात में, लेकिन ओन जननी लगों में हैं, वहां के लोग आपने लोग जो हैं पिचारी भी आते हैं, शेरों में जाते हैं, क्योंकि वहां पे बाव मुश्किल, चन्द महीनों के लिए उनका सीजन चलता है, पिर आजकर जिस नहीं से सबसे सब्सें अग्बंद के हावाले से हम बात करेंगे, अगर हम एक्जेम्पल बात करें, यूरप के हम बात करते हैं, तो फ्राम सेचरीज ये प्रोड़क्शन ये उनकी थी, कि वो बकाइदा प्रापर्ली टाउन को जब प्लेंड काते हैं, तो एकनामे, सोशली, प्लेटिकली तमाम तो ये उस civilization है, जिसके अंदर एक urban center का concept पहली से मौझूद था, यह अगर हम देख लिए, अगर हम देख लिए, अगर आप जाए, टेक्सला के मकाम पे आप जाए, आप जाए, तादबई में गंदहर civilization को देख लिए, या इंडर civilization को देख लिए, उनके बकायात को देख ल में totally बहुत ज़्यदा, क्या कहते हैं, attractive system उन्होंने develop की, मौतलिफ किसम की, तो यह उनके historical approaches को हम बात करेंगे, पिर उसके बाद हम आते ही, urban और rural जो differences है, उनकी जो structure में differences है, urbanization और हासकर industrial revolution के साथ, जब industrialization नहीं थी तो agrarian economy होती थी, majority of the time agriculture में क्या होते हैं, गाव में होत और काम करें, gradient कर ले, जानमर को पा ले, तो उनकी economy gradient थी तो वहाँ पे, और लोग भी urban घुलल में थे, पिर जब industry बनी, तो industry के साथ मुझा आई, ज्यादर लोग चाहिए एक time पे, industrial में मुझा पोजीशनों पे, support चाहिए, labor चाहिए, पिर साथ-साथ क्या चाहिए, पिर सा साथ में में स्कूल, college, hospital चाहिए, साथ में market चाहिए, तो market में different occupation के लोग चाहिए, तो इससाथ शहर या urbanization जो है उनकी शोलगों के economy gradient से industrialization पे आई, तो इस तरह के से urban auroral life में फर्ग भी है, दुनों के अपने structure भी है, दुनों की अपनी composition है, दुनों की अपनी reality है, पिर उस पाकिस्तान में जो history of the urbanization planning के हावाले से, फासके five year plans के हावाले से, पाकिस्तान में five year plan के हावाले से यह है कि बाकायर तो पर एक with plan के साथ, एक design के साथ urbanization होती है, उसुसां जो अगर हम इसको कर ले तो इसलामबाद को हम आपने एक लिए CDA, Capital Development Authority के अंडर जो पाकिस्तान क दानली होकूमत है, बगार everything जो है with a properization होती है, जिसला वजीराजम इम्राहान साथ ने जब announcement की एक industry, वजीराजम हाउस में तो CDA महलिफ की विगास, CDA के master plan के मताबिक G5 जो है, जहाँ पर Prime Minister Secretaries basically for government offices है, और यहाँ पर educator institution अपकार नहीं कर सकते है, वहाँ अपकार नहीं कर स पर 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 रेट जोन है, सकोर्टिक है, तो इस तरह के से बखाइदा पाकिस्तान के अंदर, CDS, स्टर्चन भी मौजूद है, बखाइदा उनकी situation भी मौजूद है, सफाइक भी मौजूद है, पार्क्स भी है, हस्पिताल भी है, स्कूल भी है, residential area भी है, every जो facilities है उसमें मौ पर construction, building, development, तमाँ को एक recognize करना, पर उसके बाद जो है, ट्रंस्पोर्ट सिस्टम, अब अगर हम देखते हैं, ट्रंस्पोर्टेशन सिस्टम पाकिस्तान में सोरी जो से, उसले एक तो यह क्या construction सिस्टम को बहुत स्लो है, अगर आप दुनिया के construction सिस्टम को देख ले, एक comparison क तो सबसे slower पाकिस्तान में, एक-एक मनसूबे पे सहल लगते हैं, और अगर आप जाए, अगर हम बाइर दुनिया में जाए तो हासकर जपान में, च्वाइना में, हम जाए तो उन मुलकों में, वह काम महीनों के हसाब से हैं, बलकर बास करम तो हफदों के हसाब से हो करते है हम लोग उस शालू के हसाब में ले जाते हैं, बहुत ज़्यादा कोमी दवलेट का जियाभी कर जाते हैं, बहुत ज़्यादा लेम करते हैं, लोग को तकलीफ में भी रखते हैं, तो इसके लिए एक तो ट्रांस्पोर्टेशन सिस्टम अर्बन में बहुत ज़्यादा जरू है चाइना में देख लो वहां तो बहुत ज़्यादा लोगो की निफिसेरिटी है या आप एक जगर से दुसरे जगर जाओगे जो तो तीन तीन गंटे एक सीटी में किस लवड़ात के अंदर आप लगाओगे उपर टाइम जया हो जाएगा क्योंकि पब्लिक बहुत ज़रूरी है फिर हाउसिंग कम्यूनिटी और एकनामिक डिवलिप्मेंट प्रोफेशनल तयार करना उनके स्केल के मताबिक उनके टेकनिकल एक्सपर्टी के मताबिक है अड़र कि टाउन को या सीटीज को प्रापर लिच्छला सके अब उच्किनिटी बहुत ज़द प्रापलिम आती है एकनामिक फ्रापलिम्स भी होती है बहुत सारे पॉलिसी अनालिसस भी है प्लेटिकल साइंस अर्बन डिजांट यह तमाम छीज़े होती है जिसको इस्तेमाल करके हम अर्बन हर्बन Сंटर के लिए एक अर्वन मनेंजमेंट डिजाइने है अगर हम इसकी पॉलूशन होती है, सोसाइटी बहुत ज़रा पॉलूटिड हो जाती है, पिर और रिसोर्स्स का जो एक फार्मल रिकार है और अफेक्टड हो जाता है, तो आप चाहिए कि उसकी सस्टेनिबिलिटी और एंवार्मेंटल को प्रोटक्शन बहुत ज़रा ज़रा ज़रूरी है, तो इसका हावाले से इसलिए उसके बाक्स भाले से ने उस दवर में 10,000 ज़रा पॉपॉलेशन होती है, तो उसको आप माइग्रेट कर लें किसी नीव सीटी को अबाद कर लें, ताकि ज़रा पॉपॉलेशन हो जाती है, तो इसे पॉलूशन बढ़े, क्लाइमेट एक्चिं क्याते हैं GIS के ज़री से, ताकि हम प्रापरली इन तमाम चीज़ों को आपस में कार लें, तो यह इस टापिक है, 9 टापिक है, हमने टाप्लैनिंग अर्बन मेनेज्मेंट में की, किस तरीके से हम अर्बन संटर को मिनेज्ज कर सकते हैं, किस तरीके से अर्बनेज़ेशन की प्राप्लम्स हैं, उनको कर सकते हैं, किस तरीके से हम बेटर ली लोगों को कर सकते हैं, सौर्ट कर सकते हैं, फिर इसमें अगर आप कराची को देख लें, अर्बन प्राप्लम्स पाकिस्तान में देख लें, कराची भी पानी का मसला है, टांस्पोर्टेशन का मसला है, लहो कि पाकिस्तान में प्रापर्ली अर्बनाइजेशन नहीं है तो इस सर्जिट में हम काउं प्लैनिंग एंड मनेजमेंट के अवाले से बात करेंगे इसमें मुटलेफ किसम के आप बोक्स है उसके आप ले सकते हैं लेगिन प्रापर्ली मेहुद रिकोमेंट करूंगा कि अब कर दो को समझें लाकि आपको इस सब्जिक के ऊपर इतने कमांड हो किसी भी जगह अगर आप जा सकें तो आप इसके ऊपर आपको इसे में भी हैलफुल है कि isma asker इसके अवाले अर्डिनिजैशन के अवाले से प्रब्लब आफ अर्डिनिजैशन के अवाले से इन तमाँ टपिक को आप भी कवर कर सकते हो अगया अगया आप यह एट्स हो तो आप इसको अप्ट कर ले अर फद्द जो जो हट सर्ड़ एडिस्ट्रेशन के लिए तो इंशालला हम इसको continue लखेंगे और आपके लिए possible है, possible है कि possibly भी हम आपको convey कर सके, possibly हम आप तक पहुंचाएंगे, हर topic को, हर एचीज को, हर aspects को push करूबा, आप बैट के बाहर किसी helping material के, आप उस पे बात कर सके, लोगों discuss कर सके, अगर इसे आजए तो इसे को भी आपा time कर सके, उमीद है, आपको पसना हुआ, thank you, allahafiz.